विनोद जी, पिछले मॉड्यूल में हमने अलग अलग तरह के संसाधन की योजनाओं पर चर्चा की। इनमें शामिल थी भौतिक संसाधन योजना, मानव संसाधन योजना और वित्तीय संसाधन योजना। हमने FPO की बुनियादी वित्तीय आवश्यकताओं को भी समझा।
जी, इनमें वित्तीय संसाधन के बारे में जानना सबसे महत्वपूर्ण था। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि एक FPO अपना कारोबार चलाने के लिए किस तरह पूंजी जुटा सकता है।
इस मॉड्यूल में हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वक्त के साथ एक FPO की वित्तीय आवश्यकताएँ किस तरह बढ़ती हैं। हम समझने की कोशिश करेंगे एक FPO कैसे विकास करता है। आगे बढ़ने के साथ एक FPO की वित्तीय जरूरतें भी कैसे बढ़ती हैं। विकास के अलग अलग चरणों में FPO के सामने कौन कौन से वित्तीय विकल्प मौजूद हैं।
जी बिल्कुल। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
एक FPO कितने चरणों से गुजरता है?
FPO कई चरणों से गुजरता है। ये चरण है गठन की प्रक्रिया, विकास का चरण, परिपक्वता का चरण।
विनोद जी, क्या इन चरणों के दौरान FPO की वित्तीय आवश्यकताओं में भी परिवर्तन आते हैं?
जी, हर चरण में ये वित्तीय आवश्यकताएँ बदलती रहती हैं।
मैं इसे स्पष्ट करती हूँ। शुरुआती चरण में FPO को किसानों को एकजुट करने, रजिस्ट्रेशन, प्रबंधन, प्रशिक्षण, उन्मुखीकरण, यात्रा आदि के लिए पैसे की जरूरत पड़ती है। इस चरण में FPO को अनुदान राशि की आवश्यकता होती है। यहाँ इसके लिए अनुदान और कार्यशील पूंजी दोनों की जरूरत होती है। परिपक्वता या कारोबार विस्तार के चरण में FPO को प्रबंधन, प्रशिक्षण, कारोबार विस्तार प्रसंस्करण, व्यापार, छटाई, भंडारण, परिवहन और बुनियादी ढांचे जैसी गतिविधियों के लिए वित्त की आवश्यकता होती है। यहाँ से उसे कार्यशील पूंजी और सावधि कर्ज या टर्म लोन की आवश्यकता होती है।
ओह, ये जानकारी बहुत उपयोगी है कि किस तरह FPO के कारोबार के अलग अलग चरणों में उसकी वित्तीय जरूरतों में किस तरह के बदलाव आते हैं।
शुरुआती चरण में FPO को स्थापित करने में मदद की आवश्यकता पड़ती है। किसानों को एकजुट करने, रजिस्ट्रेशन खर्च, संचालन और प्रबंधन का खर्च, प्रशिक्षण, एक्सपोजर विजिट आदि ऐसे तमाम खर्च हैं जो FPO को करने पड़ते हैं। FPO को व्यवस्था और प्रक्रियाओं को तैयार करने और उन्हें मजबूत बनाने, खासकर गवर्नेंस प्रबंधन के लिए पैसे की जरूरत पड़ती है। हालाँकि FPO इस चरण में कुछ कारोबार भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि इस दौरान उनके पास इतना अतिरिक्त पैसा इकट्ठा हो पाए कि वो इन खर्चों का बोझ उठा सकें। इस दौरान FPO को स्थापित करने के लिए अनुदान के रूप में शुरुआती वित्तीय मदद की जरूरत होती है।
हाँ, मैं कई नए FPO को देख चुका हूँ, जिन्हें अपना संस्थागत ढांचा मजबूत बनाने के लिए वित्तीय सहायता की जरूरत होती है। इस चरण में अनुदान एक सही विकल्प है।
विकास का चरण। इस चरण में FPO के शुरुआती दौर में स्थापित कारोबार को लगातार जारी रखने और उसे आगे ले जाने की आवश्यकता होती है। इस दौर में सबसे बड़ी जरूरत कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को पूरा करना होता है। इस चरण में FPO इनपुट कारोबार या उत्पाद कारोबार कर सकता है, जिसके लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होती है। इनपुट कारोबार के लिए थोक खरीद, भंडारण, प्रसंस्करण, मार्केटिंग जैसी गतिविधियों में निवेश की जरूरत होती है, जिसके लिए पूंजी की आवश्यकता होती है। पूंजी की जरूरत अतिरिक्त अनुदान, सब्सिडी, कम ब्याज पर कर्ज या व्यावसायिक कर्ज को मिला जुला कर पूरा किया जा सकता है। FPO को इसके लिए सार्वजनिक और निजी दोनों तरह की एजेंसियों से सहयोग की अपेक्षा रहती है।
यह सही है। FPO को संस्थागत मजबूती प्रदान करने के साथ साथ अपने कारोबार को मजबूत करने के लिए सहयोग हासिल करने की आवश्यकता है। इसलिए इस स्तर पर अनुदान और कार्यशील पूंजी दोनों की आवश्यकता होती है।
कारोबार विस्तार के साथ FPO को उत्पादों और सेवाओं में सुधार करने की आवश्यकता है। चूँकि इस चरण में FPO का कारोबार स्थापित और परिपक्व हो चुका होता है, इसलिए कारोबार के फैलाव और उसमें विविधता लाने के लिए अच्छी खासी पूंजी की जरूरत पड़ती है, जिसे कर्ज के जरिए पूरा किया जा सकता है, जिसमें कारोबारी सब्सिडी या गैर कारोबारी कर्ज शामिल है। साथ ही प्रसंस्करण यूनिट, ग्रेडिंग, छटाई यार्ड, भंडारण, गोदामों, कोल्ड स्टोरेज, परिवहन आदि सुविधाओं के लिए भी कर्ज की आवश्यकता होती है। दूसरी ओर कार्यशील पूंजी की जरूरतों को भी पूरा करना होता है।
बिल्कुल सही। संस्थान और कारोबार स्थापित करने के साथ साथ FPO को अपना कारोबार चलाने के लिए नियमित पूंजी की आवश्यकता होती है।
बदलती जरूरतों और तमाम तरह की वित्तीय सहायताओं के बारे में समझते हुए अगले सत्र में हम इन सभी वित्तीय स्रोतों के बारे में गहराई से समझेंगे। विनोद जी, हमने अब तक जिन मुद्दों पर चर्चा की, क्या आप उन्हें एक बार फिर संक्षेप में दोहरा सकते हैं?
एक FPO तीन चरणों से गुजरता है: गठन की प्रक्रिया, विकास का चरण, परिपक्वता का चरण। शुरुआती चरण में एक FPO को खुद को स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता की आवश्यकता होती है। विकास के चरण में उसे कारोबार विस्तार करना होता है, जिसके लिए उसे अनुदान और कर्ज दोनों की जरूरत पड़ती है। परिपक्वता के चरण में FPO के कारोबार को और अधिक विकसित करने एवं विविधता लाने की आवश्यकता होती है। इस दौर में भी उसे कर्ज की जरूरत होती है।